Hello students, this is your Hindi class. आज हम पढ़ेंगे वर्णमाला। नीचे आपको पिक्चर दी है, इस पिक्चर को हम रीड करते हैं। राम ने धनुष तोड़ा, सीता ने राम के गले में वरमाला डाली। अब ऊपर दिए गए जो सेंटेंस थे, इसमें आपने देखा कि हम जब इस सेंटेंस को रिपीट करते हैं या बोलते हैं तो हमारे मुंह से कुछ ध्वनियाँ निकलती हैं, जैसे राम, र आ म राम, सीता, स ई त आ सीता। ये सबसे छोटी ध्वनियाँ हैं और इन्हें और अधिक भागों में नहीं बांटा जा सकता। ये ध्वनियाँ ही वर्ण या अक्षर कहलाती हैं। तो क्वेश्चन क्या बनता है, वर्ण किसे कहते हैं? वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े न हो सके उसे वर्ण या अक्षर कहते हैं। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर किसे कहते हैं? जो वर्ण बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता से बोले जाएं उन्हें स्वर कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में ग्यारह स्वर होते हैं, यानी जब हम किसी स्वर को अपने मुख से निकालते हैं, मुंह से निकालते हैं, तो हमें किसी अन्य वर्ड को यूज़ ना करना पड़े, उसे हम स्वर कहते हैं। कौन कौन से होते हैं? ए, आ, ई, ये सब। अब है व्यंजन। जो वर्ण स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहते हैं, यानी व्यंजनों को बोलने के लिए हमें स्वर की सहायता लेनी पड़ती है। हिंदी वर्णमाला में पैंतीस व्यंजन होते हैं, जैसे क, ख, ग, घ, ये। इनके अतिरिक्त दो वर्ण अ और अण हैं। इनका विस्तृत अध्ययन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अभी हम पढ़ेंगे कि संयुक्त व्यंजन। जो वर्ण एक से अधिक व्यंजनों के मेल से बनते हैं उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। यानी एक या एक से ज़्यादा व्यंजन जब मिलते हैं तो एक नया वर्ड बनाते हैं, उसे क्या कहते हैं? संयुक्त व्यंजन। जैसे देखो, क और श को मिला के श बना है, इसी तरह से। I hope my video is able to clear your concepts. Thank you.